हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए आज का हमारा टॉपिक क्या है, डायरेक्टेड एंगल्स, यानी कि इस वीडियो में हम लोग किसके बारे में समझने वाले हैं, तो डायरेक्टेड एंगल्स के बारे में समझने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ना हम लोग डायरेक्टेड एंगल सबसे पहले बनाते हैं। तो देखिएगा ये मेरा क्या है, ये एक रे है, ठीक है। ये क्या है स्टूडेंट, ये एक रे है और मेरे पास एक दूसरा भी रे है। चलो मैं इसका नाम लिख देती हूँ, इसका नाम है ओ और ये हो गया ए, ठीक है। अब मेरे पास ना एक और रे है जिसका नाम क्या है, ओ बी, ओ से लेकर के बी तक, ये मेरा दूसरा रे है, ठीक है। अब मैंने क्या किया ना, ये जो ये वाला रे है ना, इसको मैंने इस तरीके से ऊपर उठाया, समझिएगा ध्यान से, बड़ा ही इजी कंसेप्ट है, आपको समझ में आएगा। देखो जैसे कि ये मेरा ओ ए है और ये क्या है, ओ बी, ठीक है। तो अभी तक तो ये एक दूसरे के ऊपर थे, अब ये जो ओ बी है ना, ये ऊपर उठ रहा है इस तरीके से, ये क्या कर रहा है, ये ऊपर उठ रहा है, ओके। तो जब ये ऊपर उठेगा तो यहाँ पे एंगल फॉर्म होगा, है ना। देखो जैसे मैं क्या करती हूँ, इसको ऊपर उठाती हूँ तो ये गया गया गया, मान लीजिए यहाँ पर आकर के रुक गया, थोड़ा और इधर लेते हैं, ये गया यहाँ पर आकर के रुक गया, ठीक है। मैंने इस तरीके से ये लाइन खींच ली, मतलब खींच दी। तो मान लीजिए ये हो गया मेरा रे ओ बी, ये क्या हो गया, ओ बी, मतलब ओ बी जो यहाँ पर था अब वो कहाँ पर जा चुका है, वो अब यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो ये कैसे उठा बताइए, मतलब किस तरीके से ये गया, तो ये यहाँ से इसने चलना शुरू किया और ऐसे ऐसे करके ये यहाँ पे आकर के रुक गया, यानी इस डायरेक्शन में ये चला, ठीक है। तो मैं इसको किस तरीके से दिखाऊंगी, तो देखिए यहाँ पे एंगल फॉर्म होगा, राइट, और ये जो रे है ना वो कैसे चला, ऊपर की तरफ चला, राइट। तो इस तरीके से मुझे ये रे बना करके, मतलब यहाँ पे एरो बना करके दिखाना होगा, ठीक है। तो ये जो एंगल यहाँ पे फॉर्म हुआ ना स्टूडेंट, इसी का नाम क्या है, तो डायरेक्टेड एंगल है। यानी आप सिंपल से लैंग्वेज में क्या बोल सकते हो कि ये जो इसके आर्म्स है ना, जैसे इसको क्या कहा जाता है आप जानते हो, जैसे मेरे पास क्या है, ये एक एंगल है, ठीक है। तो ये एंगल का एक आर्म कहलाएगा, ये क्या होगा एंगल का आर्म, और ये भी क्या होगा स्टूडेंट, एंगल का आर्म होगा, ठीक है। यानी हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि जो आर्म्स होते हैं ना, उनके रोटेशन की वजह से जो एंगल फॉर्म होता है उसी को डायरेक्टेड एंगल कहा जाता है, ठीक है। यानी आप यहाँ पे क्या बोल सकते हो कि the angle, the angle form due to the rotation of the arms, ठीक है। इसको मिटा दूं मैं, due to the rotation of the arms, यानी ये जो इसके आर्म्स होते हैं ना, उनके रोटेशन की वजह से जो एंगल फॉर्म होता है उसी को हम लोग डायरेक्टेड एंगल के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब ये जो आपका रे ओ बी है ना, वो नीचे की तरफ भी जा सकता था, यानी सुनिए ये मेरा ओ ए है और ये ओ बी है, अभी ये एक दूसरे के ऊपर है, ठीक है। अब चाहे तो ये नीचे की तरफ भी जा सकता है, ऐसे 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 करके भी जा सकता है, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो यहाँ पे जो एंगल फॉर्म होगा उसको हम लोग डायरेक्टेड एंगल बोलेंगे। और अगर ये नीचे की तरफ बने तो ये जो एरो है ना वो आपको नीचे की तरफ लगाना पड़ेगा, समझिएगा। जैसे यहाँ पर ये रहा मेरा ओ ए, ठीक है, रुको अच्छे से बनाती हूँ।
ये मेरा ओ ए है, नाम लिख दो इसका ओ ए, ठीक है। अब उसके बाद जो ओ बी है ना वो नीचे की तरफ आ रहा है, ऐसे करके ये आया आया यहाँ पर आकर के रुक गया, ठीक है। तो ये लीजिए, ये हो गया मेरा रे ओ बी, बराबर। तो देखो अभी ये कैस मतलब किस तरीके से आया, ये नीचे की तरफ आया ना, तो जो मेरा एरो बनेगा ना स्टूडेंट वो इस तरीके से बनेगा, यानी नीचे की तरफ बनेगा, ठीक है। तो ये भी क्या है स्टूडेंट, ये भी डायरेक्टेड एंगल है और ये भी डायरेक्टेड एंगल है, ठीक। इतनी बातें आप लोग को समझ में आ गई, डायरेक्टेड एंगल समझ में आ गया ना, किसकी वजह से ये फॉर्म होता है। तो जब इसके आर्म्स क्या होते हैं, रोटेट होते हैं एंगल के, तो वहां पे जो एंगल बनता है ना उसी को हम लोग डायरेक्टेड एंगल के नाम से जानते हैं। और याद रखना जो डायरेक्टेड एंगल है ना उसको इस तरीके से दिखाया जाता है, यानी एरो बना हुआ दिखे तो समझ लीजिएगा कि वो आपका क्या है, डायरेक्टेड एंगल है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब इसमें एक और चीज हम लोगों को समझना है, जैसे कि देखो मुझे एक बात बताओ कि कौन सा ऐसा आर्म है, मतलब कौन सा ऐसा आर्म था जो हिला ही नहीं, जो स्टेबल ही रहा, बताइए जल्दी से देख करके। तो देखो ये हिला क्या नहीं, हिल कौन रहा है ये, मतलब ऊपर नीचे कौन हो रहा है, ओ बी, ये वाला रे ऊपर नीचे हो रहा है, ये तो क्या है, स्टेबल है, अपनी जगह पे वो फिक्स है, ठीक है। तो जो फिक्स रहता है ना उसको हम लोग कहते हैं स्टूडेंट इनिशियल आर्म कहते हैं। क्या बोलते हैं, इनिशियल आर्म। और ये जो टर्मिनेट हो रहा है, मतलब जो इधर से उधर घूम रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं टर्मिनल आर्म। समझ में आया? तो ये ओ बी क्या हो जाएगा, टर्मिनल आर्म हो जाएगा, और ये जो आपको ओ ए दिखाई दे रहा है ये क्या हो जाएगा, इनिशियल आर्म हो जाएगा। इसमें भी वैसा ही, बताइए कौन सा ऐसा रे है जो मुड़ा ही, मतलब जो हिला भी नहीं अपनी जगह से, तो ये नहीं हिला, तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, इनिशियल आर्म हो जाएगा, इनिशियल आर्म, ठीक है। और टर्मिनल आर्म कौन सा होगा स्टूडेंट, ये जो दिखाई दे रहा है ना, ये हमारा हो जाएगा टर्मिनल आर्म, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है, अच्छे तरीके से समझ में आ गया। अब यहाँ पे एक और बात आप लोगों को सीखना है, जैसे कि ये जो एंगल है, अब मैं इसको लिखूंगी कैसे, देखो नॉर्मली क्या होता है, हम लोग एंगल को कैसे लिखते हैं बताओ, ऐसे लिखते हैं ना। अगर मुझे ये एंगल लिखना होगा तो कैसे हम लिखेंगे, एंगल ए ओ बी करके, देखो एंगल ए ओ बी ऐसे ही तो लिखेंगे ना। लेकिन ये क्या है स्टूडेंट, ये तो डायरेक्टेड एंगल है, तो डायरेक्टेड एंगल में ना इसको थोड़ा सा ऐसे करके कट मार दिया जाता है, ठीक है, याद रहेगा ना आप लोगों को। देखिए बच्चों जनरली हम लोग किस तरीके से एंगल को दिखाते हैं, ऐसे करके दिखाते हैं, यानी यहाँ पे कुछ भी कट वगैरह नहीं लगाते। लेकिन जब डायरेक्टेड एंगल की बात आए ना तो वहाँ पे आपको इस प्रकार से कट लगाना ही होगा, ठीक है। तो ये जो एंगल ए ओ बी है ना, ये क्या है, तो ये एक डायरेक्टेड एंगल है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि angle A O B is a directed angle, okay. बात समझ में आई। वैसे ही वो वाला एंगल भी, ये भी क्या है स्टूडेंट, तो ये भी एक डायरेक्टेड एंगल ही है, ओके। तो ये तो बातें थी डायरेक्टेड एंगल के बारे में। अब यहाँ पे एक और कंसेप्ट जो है, मतलब इसी के रिलेटेड है, इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। जैसे देखिए ये ऊपर की तरफ गया, ये नीचे की तरफ गया, ठीक है। तो जो ऊपर की तरफ गया ना स्टूडेंट, ये क्या कहलाएगा, मतलब ये हो जाएगा हमारा पॉजिटिव एंगल, और ये जो नीचे की तरफ जा रहा है ना, ये हमारा क्या होगा, निगेटिव एंगल होगा, ठीक है। तो ये ऊपर नीचे आपको समझ में नहीं आया होगा, चलो अच्छे से आपको बताती हूँ जैसे टेक्स्ट बुक में दिया रहता है वैसे, ठीक है। तो चलिए ये इसी के बारे में बता रही हूँ, डायरेक्टेड एंगल के बारे में ही बता रही हूँ, ये कुछ अलग नहीं है, ठीक है।
मतलब उसी के पार्ट है ये पॉजिटिव एंगल और निगेटिव एंगल, ठीक है, दोनों ही हम लोग समझ लेते हैं स्टूडेंट। निगेटिव एंगल, ठीक। तो इनिशियल रे और टर्मिनल रे तो आप जानते ही हैं, यहाँ पर मैंने आप लोगों को बता दिया, तो आप ध्यान से सुनिएगा। जब आपका टर्मिनल रे जो है ना, देखो टर्मिनल आर्म बोलो या फिर रे बोलो, बोथ are same, ठीक है। तो जो आपका टर्मिनल रे है अगर वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलेगा, देखो मैं यहाँ पे लिखती हूँ एंटी क्लॉकवाइज, ये सब कुछ क्या है बताऊंगी अच्छे से, चिंता मत करना, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज और निगेटिव एंगल में क्या होता है, जो हमारा टर्मिनल रे है ना वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलता है। अब ये क्लॉकवाइज और ये एंटी क्लॉकवाइज क्या है, तो देखो ये आपका घड़ी रहता है, बराबर, इसमें होता है बारह, यहाँ पे होता है तीन, यहाँ पे होता है नौ, यहाँ पे होता है छः, बराबर। तो ये इसका सुई है, ठीक। अब मतलब मुझे क्या करना है, इस घड़ी में ना एक बजाने है, तो जब मुझे एक इसमें बजाना है तो क्या करना होगा, इसको आगे लेकर के जाना होगा, यानी वो कैसे चलेगा, मतलब जो घड़ी है ना वो आपने देखा होगा दीवार पे जाकर के देखो वो कैसे चलता है, वो ऐसे ऐसे करके चलता है, ठीक है। तो ये वाला जो डायरेक्शन है ना इसको हम लोग कहते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन, यानी जो घड़ी के सुई के मतलब घड़ी के सुई की जो दिशा है, जो डायरेक्शन है, उसको हम लोग एंटी, उसको हम लोग क्लॉकवाइज डायरेक्शन बोलते हैं, ठीक है। और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, तो इसका जो उल्टा है, इसका अपोजिट, यानी ये वाला डायरेक्शन क्या कहलाता है, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन कहलाता है, ठीक है। तो पॉजिटिव एंगल आपका कब बनेगा, जब टर्मिनल आर्म जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो। जैसे यहाँ पर हमने देखा ना, देखो ये जो टर्मिनल आर्म था वो तो एंटी क्लॉकवाइज था, देखो ये वाले डायरेक्शन में था, ठीक है, देखो ये वाला है ना, एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऐसे, और क्लॉकवाइज मतलब क्या, वो ऐसे करके चलेगा, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो जब ये एंटी क्लॉकवाइज रहेगा तो फिर वहां पे पॉजिटिव एंगल बनेगा। जैसे यहाँ पर जो एंगल फॉर्म होगा ना वो पॉजिटिव में होगा, प्लस में होगा। मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक है सिक्सटी डिग्री, तो ये क्या होगा, प्लस सिक्सटी डिग्री। मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक क्या है स्टूडेंट, सिक्सटी डिग्री, तो ये इस साइड जा रहा है ना, मतलब ये हो जाएगा माइनस में, निगेटिव सिक्सटी डिग्री। समझ में आया आप लोगों को? तो वही मैं बता रही थी, निगेटिव एंगल कब बनेगा, जब टर्मिनल आर्म का जो डायरेक्शन है ना वो कौन से साइड होगा, तो वो जब क्लॉकवाइज होगा यानी इस तरफ, तो फिर वो वहां पर कितना, कौन सा एंगल फॉर्म होगा, तो निगेटिव एंगल फॉर्म होगा, ठीक है। देखो इसको समझने का आसान सा तरीका, ये सारी बातें आपको, मतलब ये दोनों में कंफ्यूजन है ना, तो मैं क्लियर कर देती हूँ। देखो ये बनाना, ये कार्टेशियन प्लेन होता है, आप सभी जानते हो, ठीक है। तो जब आपका एंगल ये ऊपर की तरफ जाए, ऊपर की तरफ, तो फिर प्लस, और अगर नीचे की तरफ जाए तो माइनस, सिंपल, समझ गए ना। तो बस इस ट्रिक से आप इसको याद करके रख सकते हो। तो यहाँ पर हमने किसके बारे में समझा, डायरेक्टेड एंगल के बारे में समझा, पूरा इसका जो कंसेप्ट था वो मैंने आप लोग को बता दिया है। I hope कि आपको ये जो डायरेक्टेड एंगल का कंसेप्ट है ये समझ में आ गया होगा, और जहाँ पर भी इसका यूज़ आएगा आप ज़रूर कर पाओगे, ठीक है स्टूडेंट। तो आज के लिए बस इतना ही। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे दूसरे टॉपिक के साथ, और अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए ना तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर चलते हैं, और टेलीग्राम चैनल आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका जो लिंक है ना मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप सभी लोग जुड़ जाइए, रेगुलर अपडेट पाने के लिए, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, बाय एवरीवन।